Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी को अच्छे होंगे। आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उसके आंसर का डिस्कशन करने वाले हैं और ये है क्लास ट्वेल्व का, ठीक है। क्लास ट्वेल्व से ये क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, English कोर, ठीक है। English कोर टेक्स्ट बुक का नाम है flamingo, chapter number six, chapter name is poets and pancakes. काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इससे एक लॉन्ग क्वेश्चन प्रायः पूछता ही है। तो Poets and pancakes का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो है वो है, why was Kothamangalam Subbu considered no.2 in Gemini studio. यानी Gemini Studios में Kothamangalam Subbu नाम का जो व्यक्ति है उसे नंबर टू का दर्जा प्राप्त है, ठीक है। तो वो कैसे, क्यों उसे नंबर टू का दर्जा दिया जाता है, ठीक है। तो यही हमें प्रूफ करना है कि Kothamangalam Subbu कैसे नंबर टू है Gemini Studios में। नंबर टू कहने का मतलब नंबर वन, नंबर टू, ये एक रैंकिंग टाइप से आप लोग समझ लीजिए। जैसे कि, अ, नंबर वन में जो है आप लोगों के बॉस हो गए, उसके बाद जिसका भी नंबर है वो नंबर टू में आ गया। तो यहाँ पर Kothamangalam Subbu को हम लोग नंबर टू का दर्जा दे रहे हैं। तो क्यों नंबर टू में है वो, क्यों वो, <coughs> वो बॉस के बाद सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है Gemini Studios में, यही हमें प्रूफ करना है, ठीक है। Kothamangalam Subbu was no.2 in the Gemini Studios because, ठीक है, नंबर टू में है वो क्योंकि he was a man of great qualities, क्योंकि वो जो है कैसे व्यक्तित्व का है आदमी, उसमें बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं। And he used them all for the benefit of the boss and the studios. और इन क्वालिटीज़ को देखिएगा वो खुद के लिए, जनरली जैसे किसी की कुछ क्वालिटी होती है तो वो खुद के लिए यूज़ करता है, लेकिन यहाँ पर Kothamangalam Subbu के केस में क्या है कि वे जितनी भी उसके पास क्वालिटीज़ हैं वो जो है अपने बॉस के फ़ायदे के लिए और स्टूडियो के फ़ायदे के लिए ही यूज़ करता है, ठीक है। मतलब वो अपना मतलब नहीं देखता है, स्वार्थी नहीं है, ठीक है। He had the ability to look cheerful at all the times, ठीक है। और उसमें ये क्षमता है, एबिलिटी है वो हमेशा दिखने की, कैसा चीयरफुल, हमेशा हंसमुख वो दिखता है all the times, even after having had a hand in a flop film. यहाँ तक कि यदि उसका हाथ हो, कोई फिल्म यदि फ्लॉप हो गई हो, उसमें भी उसका हाथ हो उसके फ्लॉप होने में, फिर भी देखिएगा वो हमेशा चीयरफुल रहता है, ठीक है, हमेशा खुशमिजाज रहता है, ठीक है। तो ये क्वालिटी सब में नहीं होगी। देखिएगा कोई यदि फिल्म फ्लॉप हो जाती है तो उससे संबंधित जो भी व्यक्ति होते हैं वो काफ़ी, अ, निराश रहते हैं, लेकिन सुब्बू के केस में वैसा नहीं है, ठीक है। Although he could never Do things on his own. साथ ही साथ देखिएगा वो मतलब अपने लिए चीज़ों को नहीं करता है, but he was very loyal to the boss, बल्कि इसके अलावे वो अपने बॉस के प्रति काफ़ी वफादार है, काफ़ी ईमानदार है, ठीक है। He could turn his entire creativity to his master's advantage, और उसके पास जितनी भी क्रिएटिविटी है, रचनात्मकता है, वो सारे को वो मास्टर के फ़ायदे में लगा देता है, ठीक है, कि उसके मास्टर को एडवांटेज मिल सके, उसके मास्टर को फ़ायदा मिल सके। जनरली क्या होता है, हम लोग देखिएगा कोई भी ऑफिस में या किसी भी जगह पर जो भी कर्मचारी होते हैं, देखिएगा वो थोड़ा आराम पसंद होते हैं, और आप लोग बोल सकते हैं कुछ तो एकदम कामचोर टाइप से भी होते हैं, लेकिन Kothamangalam Subbu के केस में ऐसा नहीं है, ठीक है। आइए अब हम लोग देखते हैं कि उसमें क्या-क्या क्वालिटीज़ थी जिससे कि वो no.2 का दर्जा उसे प्राप्त है, ठीक है। हालांकि अभी तक जो हमने देखा ये भी क्वालिटीज़ ही है, लेकिन फिर भी इसके अलावे भी उसमें बहुत सारी क्वालिटी है। भाई no.2 बनना है यानी बॉस के बाद आप ही का स्थान है, तो और ज़्यादा क्वालिटीज़ होनी चाहिए, ठीक है। <coughs> ये देखिए, Subbu was tailor made for films, यानी एकदम समझिए वो फिल्म के लिए अनुकूल है, पर्याप्त है, ठीक है। यहाँ टेलर कहने का मतलब दर्जी नहीं समझिएगा, that means अनुकूल, यानी फिल्मों के लिए वो एकदम अनुकूल है, फिल्म से रिलेटेड जो भी कार्य होते हैं वो फिट बैठता है। He could be inspired when commanded, ठीक है, और वो उसमें इंस्पायर्ड करने की भी क्षमता है जब भी उसे कुछ आदेश दिया जाता है। He always had ways to the scenes, साथ ही साथ देखिएगा किसी भी प्रकार का दृश्य हो, फिल्म में दृश्य जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, सीन्स, तो ही ऑलवेज हैड वेज, हमेशा उसके पास कोई ना कोई, जैसे मान लीजिए, अ, कोई दृश्य फिल्माना है, नहीं बाहर का सीन हमें दिखाना है या जंगल का सीन दिखाना है, तो इस प्रकार से हमेशा उसके पास कोई ना कोई रास्ता निकल आता था, ठीक है, वो उपाय सुझा देता था। Film making was easy with Subbu, और फिल्म को यदि बनाना है तो उसमें यदि सुब्बू शामिल है तो फिल्म बनाना बहुत ही आसान हो जाता है, ठीक है। सभी संस्थान में ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और मतलब उनकी भूमिका, उनकी उपस्थिति ही काफ़ी होती है। ठीक उसी प्रकार से सुब्बू भी था। He gave definition and direction to Gemini Studios during its golden years, ठीक है। जब वो अपने चरम पर था, गोल्डन ईयर्स पर था, उस समय सुब्बू जो है वो डायरेक्शन देने का भी काम, यानी निर्देशन देने का भी काम करता था, और डेफिनेशन, परिभाषा भी किसके लिए, जेमिनी स्टूडियो के लिए, ठीक है। Then he had a separate identity as a poet, उसकी एक अलग से पहचान थी। कैसी पहचान? कवि के रूप में, ठीक है, एक कवि के रूप में उसकी एक अलग पहचान थी। He was capable of more complex and higher form, साथ ही साथ वो कविताओं की <coughs> बहुत ही ज़्यादा जटिल और उच्च क्वालिटी की रचनाएँ कर सकता था। He also wrote a long novel, उसने एक लंबी नॉवेल भी लिखी थी, ठीक है। ये सबके बस की बात नहीं होती है, आपने देखा होगा कहीं कहीं पुस्तक मेला वगैरह में मोटी मोटी किताबें जो मिलती हैं उन्हें ही नॉवेल कहते हैं, ठीक है। बहुत एलाबरेट होता है, बहुत सारे कैरेक्टर्स होते हैं, तो प्रत्येक मतलब एक नॉवल को ठीक से एक थीम के साथ बांध कर रखना बहुत ही मुश्किल काम होता है। तो यहाँ पर बोल रहा है कि उसने एक लंबी नॉवेल भी लिखी थी, ठीक है। तो देखिए कितनी सारी क्वालिटीज़ हमें उसके बारे में पता चल रही है। साथ ही साथ देखिए he was also an amazing actor, वो एक अच्छा, ठीक है, एक्टर भी था। Who never aspired to the lead roles, जो कि मुख्य भूमिका के पीछे यानी हीरो बनने के पीछे नहीं भागता था, but perform the subsidiary roles better than the main players, ठीक है। बल्कि जो सब्सिडरी रोल्स होते हैं, ठीक है, हीरो का भाई हो गया, हीरो का दोस्त हो गया, इस प्रकार के साइड के जो रोल होते हैं वो जब भूमिका करता था तो मेन प्लेयर्स जिनको वो भूमिका करनी है उनसे भी अच्छा वो करता था, मतलब एक्टिंग में भी वो माहिर था। He was very charitable and improvident sometimes, और वो जो है बहुत ज़्यादा चैरिटेबल भी था, मतलब सहायता करने वाला, दया दृष्टि करने वाला, सबका सुख दुख में साथ देने वाला वैसा। And improvident sometimes, improvident means हुआ परिणाम को न सोचने वाला, ठीक है, क्या होगा, अरे जो होगा देखा जाएगा, एकदम बिंदास टाइप से, वैसे व्यक्तित्व का था वो। आगे फिर क्या बोलते हो, these things made him very close and intimate with boss. ये सारी चीज़ें जो अभी हमने क्वालिटीज़ देखी, ये उसको बॉस के बहुत क्लोज ले आता, बहुत नज़दीक ले आता और इंटीमेट भी। इंटीमेट कहने का मतलब बहुत ही आंतरिक जो संबंध होते हैं, हम लोग आंतरिक बातें शेयर करते हैं, बहुत क्लोज एकदम, जो हमारे फास्ट फ्रेंड होते हैं उसके साथ ही हम लोग इस प्रकार की बातें करते हैं, उस प्रकार से वो बॉस के साथ हो जाता है, एकदम बॉस का मतलब खासम खास। And he became the most important person in the studios for him, और इस प्रकार से वो क्या हो जाता है, इस स्टूडियो में बॉस के लिए सबसे खास आदमी बन जाता है। He was always ready to say nice things for everybody and everything. उस स्टूडियो में फिल्म से रिलेटेड या किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई व्यक्ति हो, कोई चीज़ हो, घटना हो, सभी के लिए वो हमेशा क्या बोलता था, नाइस थिंग्स, माने ठीक है, बहुत अच्छा है। कभी भी वो नेगेटिव नहीं सोचता था और ना ही बोलता था। फिर he could always be seen with the boss, हमेशा आप उसको बॉस के साथ देख सकते हैं। And because of these qualities Subbu was considered no.2 in the studios, और इन्हीं सब क्वालिटीज़ के चलते सुब्बू को नंबर टू का दर्जा जेमिनी स्टूडियो में मिला हुआ था, ठीक है। तो ये सब रीज़न था जिसके चलते वो नंबर टू था जेमिनी स्टूडियो में। एक बार फिर से दोहराते हैं हम उनकी क्वालिटीज़ को, उसमें क्या-क्या क्वालिटीज़ थी। जैसे ग्रेट क्वालिटीज़ यहाँ तो बोल दे रहे हैं, ये एक बेनिफिट जो बॉस को हमेशा बेनिफिट पहुंचाता था, इसको हम एक नंबर बोल सकते हैं। फिर बोल सकते हैं हमेशा वो चीयरफुल रहता था, इसको हम दो नंबर दे सकते हैं, ठीक है। ये पॉइंट्स आप लोग देखिए, मतलब बनाइएगा तो आपको याद करने में आंसर को आसानी होगी, ठीक है। और फिर ये क्रिएटिविटी लगा देता था, तीन हो गया। फिर हम लोग आगे बोल सकते हैं सीन्स वाला को चार बना सकते हैं। He gave definition and direction, इसको पाँच बना दो। फिर ये पोएट वाला को छः बना दो। उसके बाद ये नॉवेल लिखा सेवन पॉइंट, एक्टर को एट पॉइंट, फिर आप चैरिटेबल को नाइन पॉइंट्स। तो ये नाइन पॉइंट्स आपके काफ़ी हैं, ठीक है। इस प्रकार से मतलब कोई एक दो पॉइंट आप भूल भी जाओगे तो फिर भी आपका आंसर जो है वो एकदम अप्रोप्रिएट होगा। ज़रूरी नहीं है कि आप जो हो, अ, सारे नाइन पॉइंट्स को ही लिखो। तो इस प्रकार से पॉइंट्स आप लोग बना लोगे कि हाँ मेरा ये पॉइंट्स, अब हमको एक्टर वाला लिखना है, अब हमको पोएट वाला लिखना है, अ, अब हमको जो है वो चैरिटेबल था वो लिखना है। तो इस तरह से करोगे तो आपको वो आंसर ईजी हो जाता है याद करने में, और एग्ज़ाम में भी आप यदि भूलोगे तो भी मतलब कोई ना कोई पॉइंट याद रहेगा, ठीक है। सो लर्नर्स, आई होप आप लोगों को ये question why was Kothamangalam Subbu considered no.2 in Gemini Studio समझ में आ गया होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है। So learners, please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like, share, subscribe our channel. Thank you.